हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि स्वस्थ होंगे। मैं आदर्श स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Rojgar Way में। दोस्तों, आपकी परीक्षा को ध्यान में रखकर निरंतर चल रहा है हिंदी के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न का यह अगला प्रैक्टिस सेट नंबर 10 है, जिससे आपकी परीक्षा में प्रश्न पूछे जाने की प्रबल संभावना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, आज का पहला प्रश्न, रेखांकित अंश को प्रतिस्थापित करें। अधिकतर लोगों का यही विचार है। इसमें रेखांकित शब्द है दोस्तों अधिकतर। इसे देखें क्या प्रतिस्थापित किया जा सकता है। ऑप्शन ए अधिकतर, ऑप्शन बी अधिक, ऑप्शन सी अधिकांश या ऑप्शन डी सर्वाधिक। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अधिकांश। अधिकांश लोगों का यही विचार है। यहाँ दोस्तों अधिकतर नहीं होगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। दूसरा प्रश्न, रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। रिक्त स्थान की पूर्ति करें। भौरें रिक्त स्थान रहे हैं, क्या दोस्तों होगा यहाँ? ऑप्शन ए मचल रहे हैं, या ऑप्शन बी गुनगुना रहे हैं, ऑप्शन सी दौड़ रहे हैं, या ऑप्शन डी मुस्कुरा रहे हैं। दोस्तों यह तो बहुत ही आसान है, आप सभी ने सुना होगा भौरे गुनगुनाते हैं, भौरे गुनगुना रहे हैं। इसका सही उत्तर हो जाएगा भौरे गुनगुना रहे हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। प्रश्न तीन, रिक्त स्थान की पूर्ति करें। यहाँ भी वही है सेम। कवि कविता का रिक्त स्थान करता है। ए निर्माण, बी सृजन, सी व्यापार या डी उत्पादन। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कवि कविता का सृजन करता है। कवि कविता का सृजन करता है। अगला प्रश्न दोस्तों, चौथा प्रश्न, पहाड़ टूटना मुहावरे का अर्थ है। पहाड़ टूटना मुहावरे का अर्थ है। ऑप्शन ए भूकंप होना, ऑप्शन बी प्रकृति का प्रकोप होना, या ऑप्शन सी बहुत भारी कष्ट आ पड़ना, या ऑप्शन डी डर जाना। दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी बहुत भारी कष्ट होना। पहाड़ टूटना मुहावरे का क्या अर्थ है? बहुत भारी कष्ट आना।
या बहुत भारी कष्ट आ पड़ना, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। वाक्य प्रयोग में देखें दोस्तों, जैसे हम, जैसे सोहन के ऊपर दुख का पहाड़ टूट पड़ा, यानी सोहन पे के ऊपर बहुत भारी कष्ट आ गया। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। प्रश्न पाँच, दिए गए वाक्य में किस भाग में त्रुटि है? वाक्य क्या दिया है दोस्तों? वाक्य दिया है, उसने इस बात पर कड़ी आपत्ति प्रकट की। उसने इस बात पर कड़ी आपत्ति प्रकट की। इसमें त्रुटि देखें हम। ऑप्शन ए उसने, ऑप्शन बी पर कड़ी, ऑप्शन सी आपत्ति प्रकट की, या ऑप्शन डी इस बात पर। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सही, आपत्ति प्रकट की। उसने इस बात पर कड़ी आपत्ति प्रकट की। इस भाग में आपत्ति प्रकट की पे त्रुटि है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। छठा प्रश्न दोस्तों हमारा कहता है, दिए गए वाक्य में त्रुटि ज्ञात करें। दोस्तों यहाँ वाक्य को ऑप्शन के रूप में प्रत्येक भाग में बांट दिया है, ए बी सी डी। इसे सब मिला के हम पढ़ेंगे, एक वाक्य बनेगा। इसे देखें, इसमें देखें किस भाग में त्रुटि है। तो दोस्तों उन्हें साहित्यिक सेवा या ऑप्शन बी का लिए पुरस्कार, सी प्रदान किया गया, या डी कोई त्रुटि नहीं है। दोस्तों इसे वाक्य सारे ऑप्शन को मिलाने पे बनेगा उन्हें साहित्यिक सेवा का लिए नहीं। दोस्तों यही गलत पता चल गया। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन्हें साहित्यिक सेवा के लिए के लिए पुरस्कार प्रदान किया गया। ठीक है दोस्तों, तो सही वाक्य हो जाएगा उन्हें साहित्यिक सेवा के लिए लिए पुरस्कार पुरस्कार प्रदान किया गया। ठीक, अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। सातवां प्रश्न, दिए गए वाक्य में त्रुटि ज्ञात करें। वाक्य क्या दिया है? कठिन से कठिन परिस्थितियों का भी हमें हमेशा आत्मविश्वास बनाए रखना चाहिए। कठिन से कठिन परिस्थितियों का भी हमें आत्मविश्वास बनाए रखना चाहिए। अगर जो आपने दोस्तों ध्यान से प्रश्न पढ़ा होगा तो आपको स्पष्ट पढ़ते ही पता चल गया होगा बिना ऑप्शन पढ़े इसमें कहाँ गलती है। फिर भी ऑप्शन पढ़ें हम। ए कोई त्रुटि नहीं, बी कठिन कठिन से कठिन परिस्थितियों का भी, या ऑप्शन सी बनाए रखना चाहिए, या ऑप्शन डी हमें हमेशा आत्मविश्वास।
आत्मविश्वास। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कठिन से कठिन परिस्थितियों का भी। दोस्तों कठिन से कठिन परिस्थितियों का भी नहीं होगा दोस्तों, कठिन से कठिन परिस्थितियों में, यहाँ में होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। आठवां प्रश्न, रेखांकित भाग को प्रतिस्थापित कीजिए। साधु ने चूहे पर दया करा और उसे बिल्ली बना दिया। साधु ने चूहे पर दया करा और उसे बिल्ली बना दिया गया। यहाँ रेखांकित दोस्तों किया गया है, साधु ने चूहे पर दया करा। इसे प्रतिस्थापित क्या की कर सकता है दोस्तों? ऑप्शन हम पढ़ें। ऑप्शन ए, साधु ने चूहे पर दया करी। ऑप्शन बी, किसी बदलाव की आवश्यकता नहीं। ऑप्शन सी, साधु ने चूहे पर दया की। या ऑप्शन डी, साधु ने चूहे पर दया किए। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा option number C. Option number C, साधु ने चूहे पर दया की। सही उत्तर हो जाएगा इसका, साधु ने चूहे पर दया की। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। नवा प्रश्न, साधारण का विलोम शब्द होगा। साधारण का विलोम शब्द, ऑप्शन ए विशिष्ट, ऑप्शन बी संक्षिप्त, ऑप्शन सी अशिष्ट या ऑप्शन डी शिष्ट। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए विशिष्ट। साधारण का विलोम दोस्तों विशिष्ट होता है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। प्रश्न दस, निम्न में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? ए, इसमें पढ़ना क्या है दोस्तों, सबको आप पुण्य और पुण्य ही पढ़ेंगे। सही उच्चारण अगर जो आप कर पाए तो पुण्य, पुण्य, पुण्य या पुण्य, पूरा जोर देते हैं बड़े ऊ पे और छोटे ऊ पे ज़्यादा जोर नहीं दिया जाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए पुण्य। सही है ये। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। ग्यारहवां प्रश्न, दिए गए वाक्यांश के लिए उचित शब्द चुनें। वाक्यांश क्या दिया है? जिसका भोग करना उचित हो। ऑप्शन ए भोग्य, ऑप्शन बी भजन, ऑप्शन सी भोजन या ऑप्शन डी भुक्ति। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए भोग्य। जिसका भोग करना उचित हो के लिए वाक्यांश के लिए एक शब्द भोग्य होता है। अगले प्रश्न, प्रश्न बारह, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। यह फिर वही वाक्य को प्रत्येक भाग में ऑप्शन के रूप में बांट दिया है। यहाँ केवल दो पुस्तकें रखी हैं, कोई त्रुटि नहीं। ऑप्शन ए में यहाँ केवल, ऑप्शन बी में दो पुस्तकें, ऑप्शन सी में रखी हैं, ऑप्शन डी कोई त्रुटि नहीं। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, यहाँ केवल, यह त्रुटिपूर्ण है। यहाँ दो पुस्तकें रखी हैं, यह पर्याप्त है, केवल का कोई आवश्यकता यहाँ नहीं है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। प्रश्न तेरह, दिए गए वाक्य के लिए एक शब्द चुनें। वाक्य क्या दिया है? जिसका विवाह न हुआ हो। ऑप्शन ए अपरिग्रह, ऑप्शन बी अपरिणीत, ऑप्शन सी अविकारी या ऑप्शन डी अनुरक्त। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा option number B, option number B अपरिणित, जिसका परिणय ना हुआ हो अर्थात विवाह ना हुआ हो, अपरिणित। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। प्रश्न चौदह, रिक्त स्थान की पूर्ति करें। बेटी पिताजी के साथ रिक्त स्थान थी। ऑप्शन ए जाने वाली, ऑप्शन बी जाने वाला, ऑप्शन सी जाने वाले, ऑप्शन डी चलने वाले। दोस्तों यह पढ़ते ही स्पष्ट पता चल जा रहा है ऑप्शन ए जाने वाली इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। प्रश्न पंद्रह, चारपाई पकड़ना मुहावरे का अर्थ है। ऑप्शन ए निश्चिंत हो जाना, ऑप्शन बी दुख देना, ऑप्शन सी बीमार होना या ऑप्शन डी उत्तेजित होना। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी बीमार होना। चारपाई पकड़ लेना मुहावरे का अर्थ होता है बीमार होना। बुढ़ापे में लोग चारपाई पकड़ लेते हैं, ऐसा प्रसिद्ध कहावत मुहावरा है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े हम। अगला प्रश्न दोस्तों यहाँ गद्यांश दे दिया है, निर्देश में दिया है गद्यांश को पढ़कर पूछे गए प्रश्न 16 से 20 तक के उत्तर लिखिए। यह बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न होता है इस प्रकार का, जैसा कि हमने पिछले प्रैक्टिस सेट में भी इस प्रकार के प्रश्नों को हल किया। आइए पुनः इसे ध्यानपूर्वक पढ़ के इसे हल करते हैं। लिखा है, ईर्ष्या का दुख प्रायः निष्फल हो जाता है। ईर्ष्या का दुख प्रायः निष्फल हो जाता है। अधिकतर तो जिस बात की अधिकतर तो जिस बात की ईर्ष्या होती है वह ऐसी बात है जिस पर हमारा, यहाँ ध्यान देंगे, जहाँ रिक्त स्थान हो उसके पहले ध्यान देंगे, जिस पर हमारा नहीं होता, जब हम में अपनी ही स्थिति के अनुकूल दूसरा रिक्त स्थान करने की सामर्थ्य नहीं है, तब हम दूसरों की रिक्त स्थान में कहाँ तक परिवर्तन कर सकते हैं। जितनी जानकारी हमें अपनी स्थिति से हो सकती है उतनी ही प्रत्यंग का परिचय रिक्त स्थान होता है। दोस्तों सोलहवां प्रश्न, रिक्त स्थान एक के लिए उचित शब्द होगा। रिक्त स्थान एक के लिए उचित शब्द होगा। एक बार पुनः यह पढ़ते हुए चलेंगे हम, जिस पर हमारा नहीं होता। बात ईर्ष्या की होती है वह ऐसी बात है जिस पर हमारा नहीं होता। क्या नहीं होता? वश नहीं होता, बी मोह नहीं होता, सी ध्यान नहीं होता या डी होश नहीं होता। दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, वश नहीं होता। आइए पुनः पढ़ लीजिए इसको। ईर्ष्या दुख का प्राय निष्फल हो जाता है। अधिकतर तो जिस बात की ईर्ष्या होती है वो ऐसी बात है जिस पर हमारा वश नहीं होता। जब हमें अपनी ही स्थिति में अनुकूल दूसरा देख लें हम, जब हमें अपनी ही स्थिति के अनुकूल क्या होता है दोस्तों, अपनी ही स्थिति के अनुकूल। सत्रहवां प्रश्न, स्थानांतरण, बी क्रांति, सी विद्रोह या डी परिवर्तन। तो पुनः देख लें एक बार, अपनी ही स्थिति के अनुकूल क्या करने की, स्थानांतरण करने की, क्रांति करने की, विद्रोह या परिवर्तन। इसका सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर डी परिवर्तन। इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर डी परिवर्तन। परिवर्तन करने की, परिवर्तन करने की सामर्थ्य नहीं है, तब हम दूसरों की में कहाँ तक परिवर्तन कर सकते हैं, दूसरों की में कहाँ तक परिवर्तन कर सकते हैं, तो दूसरों की दुनिया में कहाँ तक परिवर्तन कर सकते हैं, या गृहस्थी में, या स्थिति में, या नियति में। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है सी, दूसरों की स्थिति में कहाँ तक परिवर्तन कर सकते हैं, दूसरों की स्थिति में कहाँ तक परिवर्तन कर सकते हैं। अगला प्रश्न दोस्तों उन्नीसवां हम लोग पढ़ते हैं, ऑप्शन को ध्यान में रखते चलेंगे हम। ऑप्शन परिजनों, दूसरे, अपनों या तीसरे। तो दोस्तों चौथा हम रिक्त स्थान देख लें, चौथा, ये तीसरा तो हो ही गया था, तीसरा दूसरों की स्थिति, तीसरा को पकड़ के यहाँ चलें, यहाँ तब हम दूसरों की स्थिति में कहाँ तक परिवर्तन कर सकते हैं। जितनी जानकारी हमें अपनी स्थिति से हो सकती है उतनी ही प्रत्यंग का परिचय होता है। उतनी ही क्या होता है दोस्तों चौथा, उतनी ही परिजनों या दूसरों या अपनों या तीसरे। तो दोस्तों इसका ऑप्शन बी दूसरे। दूसरे यहाँ देखें क्या है सही उत्तर है यहाँ उन्नीसवां, उतनी दूसरे की, दूसरे की प्रत्यंग का परिचय होता है। दूसरे की प्रत्यंग का परिचय, दूसरे की प्रत्यंग का परिचय। पांचवा क्या है दोस्तों, समीचीन, आवश्यक, प्रासंगिक या डी अनावश्यक। दोस्तों इसका सही उत्तर बी आवश्यक। आवश्यक को हम देखें यहाँ रख के, प्रत्यंग का परिचय आवश्यक होता है। ठीक है दोस्तों, प्रत्यंग का परिचय आवश्यक। ठीक, यहाँ दूसरे, ठीक, यहाँ वश, ठीक है, स्थिति में अनुकूल। ठीक है दोस्तों, ईर्ष्या दुख का प्रायः निष्फल हो जाता है। अधिकतर तो जिस बात की ईर्ष्या होती है वह ऐसी बात है जिस पर हमारा वश नहीं होता। जब हमें अपनी ही स्थिति में अनुकूल, जब मैं हमें अपनी ही, एक बार पुनः शुरू से पढ़ें दोस्तों। ईर्ष्या का दुख प्रायः निष्फल हो जाता है। अधिकतर तो जिस बात की ईर्ष्या होती है वह ऐसी बात है जिस पर हमारा वश, वश नहीं होता। जब हमें अपनी ही स्थिति के अनुकूल, दूसरा क्या फील किए थे हम लोग, परिवर्तन, स्थिति में अनुकूल परिवर्तन करने की सामर्थ्य नहीं है, तब हम दूसरों की स्थिति, दूसरों की स्थिति में कहाँ तक परिवर्तन कर सकते हैं। जितनी जानकारी हमें अपनी स्थिति से हो सकती है उतनी, उतनी दूसरे की प्रत्यंग का परिचय आवश्यक होता है। ठीक है दोस्तों, इस तरह के प्रश्न को हम काफ़ी ध्यान से पढ़ेंगे, आराम से यह इस तरह के प्रश्न बन जाते हैं।
इसी प्रकार हमारा दोस्तों आज के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न पूरे हुए। आप अपने इस वीडियो के माध्यम से 20 प्रश्नों में स्कोर कितने हैं कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं और वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले नए वीडियो में प्रैक्टिस सेट नंबर 11 के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।